चल यार चल सवार चल दुनिया नहीं है बबल चल बबल बनाते चलते हैं दर्या के बार निकलते हैं इस बार की देखी जाएगी पर उस बार निकलते हैं यार बबल बना है चलता जा कोई यह है जाहे चलता जा नबील, वो मेली काजन है ना सलमा, कौन सी, वही गोरी सी, जिसके ने नक्ष खड़े थे, स्मार्ट सी, लंबे बालों वाली, हाँ वही, क्या होगा उपसे जानू, उसकी शोहर ने दूसरी शादी कर लिया, ये हुई ना बात, क्या मतलब, मेरा मतलब या जानू, ये क्या बा मुझे पर जानू, तुमने ऐसा क्या काम किया, जो मुझे तुम पर फखर हो नबील, मैने तुम से शादी किया जानू, क्या, हला कि मैं किसी से भी शादी कर सकता था, लेकिन फिर भी मैने तुम से शादी की जानू, तुमे इसका शुकर तोदा करना चाहिए ना, तुम से कि कुछ दिख भी कोभी तुम्हारे पीछे कॉन लड़किया थी मुझे क्या पताबी मैंने पीछे मुड़के थोड़ा थी घुटां के कौन लडकिया थी Со washes में वल्हें थी घूत dalुतों मैं बुलबले फैली एपिशोर से और मैं भी तुम्हें जबी से जानती हूं नबीर। काथ जानती हूं। मेरे खांदान के आदे से ज्यादा लोग मुझे दामाद बनाना चाहते थे। अपनी बेटियां लेकर हमारी हवेली के दरवाजे पर आकर धरना दे दिया था उन्होंने। कौन सी हवेली। ती जानू, शादी से पहले हम लोग बड़े अमीर थे। वो तो तुम से शादी मुझे राज नहीं आई। हमारी खांदानी चाहदाद मेरे चचा जुए में हार गए। वरना तुम कहां मेगा। शाराप नबीर। ओके जानू, तो मगर ये पहले कह रहती तो सीन इतना लंबा नहोता। ये आप कैसी वाजे निकाल रहे हैं, Sijad? महमूद! महमूद की वाज निकाल रहे हैं? अरे मैं कहा वाजे निकालो मुमू, मैं तो चुप करके किनू खा रहा हूँ। तो फिर ये काएं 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 क विलादा ही काये काये कर रहा है तुम्हें पता है मॉमो। जब कव्वा काये करता है तो क्या होता है? हा जी बारिश होती है अै नहीं भएiping तो फिर? कव्वा काये करें तो इसका मतलब है कि घर में कोई महमान आनेवाला है कह? हाा? उसकी तैसी चल डखो इदर से, पड़ो उस कियां जाके चीख ये कौन आ गया? मुझे लगता है कोई मेहमान आया है सुपाइब कौन आटी? तू मेरी आंटी है? नहीं, मैंने आपको आंटी कहा मैं तेरी आंटी हूँ? नहीं नहीं, नहीं तो फिर तूने मुझे आंटी क्यों बोला है? मुझे एक ग्लास पानी चाहिए तेरे घर पानी नहीं आ रहा क्या? आंटी, प्लीज मेरी मदद करे तेरे पिछे गुंडे लग गए है आंटी, मैं बड़ी मजलूम और मजबूर लड़की हूँ घर से भाग के आई हूँ भागते भागते मुझे प्यास लग गई वेकिर इस मोहले में तो कोई मुझे पानी तक नहीं पिला रहा बड़े एक मिने लोग है एक बात बता तू घर से भाग के किस चकर में आई है? बहुत लंबी कहानी आंटी जी तो तू अपनी आंटी से अब छुपा रही है आंटी मैं लुट गई ए लाजी पुतर ये बात इतनी उची उची तो नहीं बतानी चाहिए थी ना तुझे है चल चल कोई नहीं अंदर आजा मैं तुझे पानी पिलाती हूँ आजा आजा ये बैठ इधर रखने बखसा हूँ चल चाहँ बैठ लगाए जा ने इधर नहीं है इधर नहीं इधर इधर बैठ है परिशानी होना तुने रोना भी नहीं है मैं तेरे लिए फानी लेकर आती हूँ अच्छा मॉमो मॉमो कौन आजा है लड़की ऐ हसीन दोशीजा तुम रो क्यों रही हो क्या तुम्हें इस घर में नभील नामी घटिया और चीप आदमी ने तंकिया है नहीं अंकल अंकल अरे लगता है तुम मेरी संजीदा परसनेलिटी से दोखा का गई हो अरे मैं तुमसे दो चार साली बढ़ा हूँगा जी कौन है तुम मैं किरन हूँ किरन यह ले पानी आप क्या कर रहा है अदर मैं पानी का इंतजार कर रहा था यह पानी मैं इसके लिए लेकर आई हूँ आपको नहीं पता इस मसूम के साथ बड़ा जुल्म हूए है किस ने किया इस हसीन और मसूम लड़की पे जुल्म बताओ मामा बताओ वे ओ मैं मुसाब क्यों चिला रहे हैं आप यह कौन है पतर यह कजन है मेरी हाँ जिसके साथ तु बच्पन में खेलता होता था था ना यह मेरी किरन मैं बताती हूँ पतर इस बच्ची का ना छोटा मचा घर से भाग गया था तो यह उसको ढूबते फेर रही है आंटी तु कब्रामती अपने बंदें किसी को कुछ नहीं बताएंगे फला देखिये ऐसी कोई बात नहीं है मेरी कहानी तो कुछ और ए हां दो बताओ किरन दोस्तरा हम चाले काहा नेMY काहानी तुम्हारी काहनी है हमने दुम्हारी काहानी तुम्हारी ही सुन्नी है मुझ बात गपराइच को रही है ओ यार मैं मॉसवान मुसाब पीच CHET है आई Kashy 20 पहले बड़ा हब्स हो गया है पुठेजी उस सोफे पे चलते हैं वहां ची खासी हवा रही है वहां बैटके मुझे बताइएगा आपकी स्टोरी बेसिकली है क्या चोड़ जी माची मैं लेके जाती हूं जी माची चले आओ फासला रख फासला है हाँ अब हो बता पुतर के फ्राब्लम है हुआ है जी अएल किया डूसरी शादी कर रहे है किशंचंगा गार्वा कि मेरा बाप जस लड़की ते साण रहे है, वट्टे सेटे में उसका बाप मुझ से शादी कर रहा है तुम्हारे बाप की यह जुर्द कि इतनी सी लड़की पे इतना बड़ा जूल अरे वह आदमी तुम्हारा बाप है यह साम मेरा मतलब बाप, बाप! अबबजी का फोन तु अपने अबबे का फोन लेकि भागी है नहीं अबबजी की कॉल आ रही है अरे मेरी बात करवा हूँ जालिम आदमी से इधर दो अगर तु ने इस लड़की के साथ जबर्दस्ती करने की कोशिश की तो मैं तुझे ज़ड़ूँगा नहीं अबे तु कर क्या लेंगा यह ले तू बात कर आप अबे सुन मैं क्या करूंगा कुट्टे कुट्टे छोड़ दूँगा तुझ पर मैं शहर का सबसे बड़ा गु मेरा और लोग मुझे नबो नबो कहते हैं और हम दोनों का बॉस है जेजे जेजे भाई अब तो खुश है ना हाँ मैं मुसाब काटे यार काटे इसको अब तेरा बात तुझे कभी तंग नहीं करेगा नेकिन उनका फोन तो फिर आ रहे तो फिर साइलेंट करो ना यार सोचने हैं कि अगला सीन कौन से करने आजे हलो चले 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 मैं तेरे लिए चाय बनाकर इस पर रख के लेकर आती है फोन है अच्छा या नबील मेरा दिल ये कह रहा है कि मुझे उस लड़की के लिए कुछ करना चाहिए मैं उसा मैं तो कहता हूं उस लड़की को अब उसे बहू बना रें... याा... हाँ... मैं आपका दिल रखने के लिए ये कुर्बानी देने के लिए टायार हूँ वो जे तुम देने के लिए तैयार हो वो कुर्मानी है हाँ जी नई जी हाँ जी हाँ जी माजी कुलड़की कोन है यह आप से मेरे बारे में कुछ पूछ रही है माजी मैं आप से पूछ रही हूँ तो पूछ क्या पूछ रही है यह लड़की कौन है यह सिमरन है नीका किरन यह सिमरन है किरन किरन मेरा नाम है हाँ हाँ इसका नाम किरन है ओफ, यह कौन है आंटी, तुमने मुझे आंटी कहा? नइ, मैंने इनको आंटी कहा. कोई बात नि, हम दोनो एक ही उमर के है. माजी, यह लड़की, यहाँ क्या करने आई है? हाँ, पतर तो तू, यहाँ क्या करने आई है? आंटी, बताया तो था के मेरी शादी, हाँ हाँ, यह यह हैं यहाँ शादी करने आई हैं मेरे पुतर से यहाँ? नभील? अंटी? रजिमाँ यह याँ के बेटे से शादी करना नही है तो पिर कुसली है? नभील? नभील? हवाज स्वा देदा़ करे करो कि वह लड़की کesters? वह लड़की नहीं है, किरन है? कौन किरन अरे वह बेचारी बड़ी मजलूम लड़की है, खुबसूरत मैं आप से नहीं नभीर से पूछ रही हूँ नभीर तू कहरे हैं कि आह तू म concur वह लड़की यह तू तुमसे शादी करने है क्या? मेरा बाप मुझे फिर बहुन कर रहे है तो बड़ाई धीड आदमी है यार आप बात करें मुझे कहीं खून बून नहों जाए अरे तु बास क्यों नहीं आ रहा पुलिस पिजवाऊं तेरे गर अरे तुझे पता नहीं है लड़की की जबरदस्ती शादी करना कितना बड़ा जोर मैं अबे तू मेरी बात सुन किरन को बोल देना कि उसने घर से भाग कर अच्छा नहीं किया सारा मौला थूतू कर रहा है मुझे पर और तो और अब तो मेरी डानलिंग ने भी मुझे से शादी करने से बना कर दिया है अब तो सारी जिंदेगी रनवा ही रहना पड़ेगा मुझे ठीक है बोल दूँगा उससे कहना कि अब वो कभी वापस ना है अब मेरा कोई तालुक नहीं है उससे रखो उसे अपने पास देख मर्द का बचैना तो अपनी सुबान पर काइम रहना अब तो खुश हो जाओ क्या हुआ तुम्हारे अपपा ने तुम्हें घर से निकाल द क्या अब तुम्हारी कभी शकल भी देगी तेखेंगे मैमुसाब यार मुझे एक बाद उताएं ये खुशी से बेहोश हुए हैं सदमे से यार ये तो होश में आ के खुदी बताएगी चले मैमुसाब इसे अंदर लेके जलते हैं मैं उठाता हूँ और ने नी भई मैं उठ जाओंगी और जानलों पर तुम दोनों को मुझे उठाना पड़ेगा पाराल उठाके दिखाओ मुझे तरा दिखाओ अधर मुझे लगता है ये मर गई है तो फिर उठ क्यों ने रही है तुमने पानी का त्रहूं का इतना काम लगाया थोड़ा सा पानी और डालो अच्छ अब अब क्यों रो रही हो अब तो मैंने सब कोई ठीक कर दिया है क्या ठीक कर दिया आपने मुझे मेरे बापने घर से निकाल दिया अब मैं इतनी खुबसूरत जवान जहां लड़की कहां जाओंगी कहां रोंगी मेरी पच्छी रो मत तू यही रहेगी मेरे पास हुलिए क्या आप माजी पहली बार मुझे आपका बेटा होने पर फखर हो रहा है आपका दिल भी मेरी तरह बहुत बढ़ा है आप तुम्हे मैं पिर तुम्हारा कमरा दिखा दूँ एक मिन देख मिन देख मिन ये आप लोग किस किसम की बातें कर रहे हैं ये लड़की यहां कैसे रह सकती है क्यों क्यों नहीं रह सकती जानू नबील एक अजनबी जवान लड़की इस घर में नहीं रह सकती और क्या हो है माजी आप हमारे शोहरों को अच्छी तरह जानती है फिर भी पूछ रही है खुबसूरत अपने शोहर के बारे में जो कहना है कहलो लेकिन खबरदार मेरी पाक दामनी पर तुमने की चड़ उचालने की कोशिश की तो ये लड़की इस घर में नहीं रहेगी ये लड़की यहीं रहेगी आस्या हाश्मी माजी चुबए है है शामशे है है शामशे माजी हुआ यार मामूसाब याप क्यो रही है अचा है ना रोने दो दिल का बोज बोज हलका हो जाएगा उच्छा जी रोलो रोलो छोड़ ए ज्यादा रोरी है मामूसाब होसला करे होसला मुझे, मुझे यह औना यह जाहिव the हाँ इस लॉन में थण्डो हो रही है मैं लॉन की नहीं, इस घर की बात करें हूं मुझे इस घर में ही नहीं कर रही हाँ आप मेरी बीडी की बातों का बुरा मान गई ना हाँ के वो तो पागल हैём वो सच-बुछ पागल है, हाँ, अरे हाँ, वो पागल ही तो है, मैंने तरफ सा कि उसमें शादी की है, क्या मतलब, एक्चली मेरी बीवी के पापा को ने डॉक्टर ने कह दिया था कि इस लड़की की शादी करते हैं, शादी ठीक हो जाए, फिर? फिर क्या, मैंने इंसानियत क के ना ते उससे शादी कर ली, मुझे क्या पता था, ये पागल लड़की मुझे पागल कर देगी, खुद धीक नहीं होगी, अब क्या बताओं आपको, रोज दोरे पढ़ते हैं उसे, लड़ती रहती हैं मुझसे, मेरा काम तो बस दवाईये खिलाना ही रह गया उसे, आप आपकी खातर स्पागल लड़की की कुर्बारी देने को तयार हूँ, जी? जी हाँ, कहीं मिलेगा आपको मेरे जैसा नेक दिल और खुबसीरत इंसान, नबील, पोरण कमरे में आओ, लगता है उसे फिर दोरा पड़ गया, मैं मैडिसन दे के आया उसे, ये में किन लोगों म खुबसूरत, तुम्हारा दमाग तो खराब नहीं हो गया, एक अंजान लड़की को घर में रख लिए, वो लड़की अब मेरे लिए अंजान नहीं रही, नबील, अगर उसके बाप ने हमारे खिलाफ पुलीस में रिपोर्ट कर दी तो भेर, तो क्या हुआ, मैं उस लड़ की यहां हैं, आप यहां अकेली बैटी मेरा इंताभ कर रही हैं नаемся, मैं इस तक बहुत परशान हूँ, प्लीज, मैं तुम्हारी सरी परेशानिया दूर कर दो ला, यहां, हाँ,만 बस एक बात का खियाल रखना है तुम्हे, जा उनtha कि रे खिर ईंपkin ये नबील से ना जड़ा दूर दूर रहना है क्यों अरे वो बहुत ही घटिया और नीच आदमी है खुबसूरत और भोली भाली लड़कियों को अपने जाल में फसाकर बेवोकूफ बनाता है यह अब क्या कह रहें एक मैं ही हूँ जो दिल से तुम्हारी फिकर करता हूँ तुम परेशान मत होना मैं तुम्हारे लिए पूरी दुनिया से बगावत कर लूँगा एए माजी तु तु रो क्यों रही है शकीला तुझे किसने मारा खुबसूरत खुबसूरत ने मारा है तुझे माजी मेरा नाम खुबसूरत है ओए खुबसूरत तु ने शकीला को क्यों मारा है माजी प्लीज यार होश में आए तो क्या मैं तुझे टून लाग रही हूँ है माजी आपको क्या ज़रूरत थी उस दड़की को इस घर में रखने की? तो मैंने तुझे भी तो इस घर में रखवाए ना? आपने नहीं मैंने आपको इस घर में रखवाए हाँ तो ये एक ही बात हो गई ना? माजी अभी भी वक्त है उस किरिन को इस घर से निकाल दें वनना वो घर खराब कर देगी ना वो कौन सा अपने साथ गये बैसे लेकर आई है माजी वो नभील पर डोरे डाल रही है कौन नभील? आपका बेटा यह? जी, नभील उसे शादी करने का प्लान बना रहा है हाई मेरा पुतर तू देख लेना रहा ना उसको कितना स्वाब मिल रहा है क्या? हाँ हाँ जानू सुन्दरा पल गें तो उछा आखों में दूपलो तुझे चुच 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 चुदा लो तुझे आ मेरे पात आ जानू सुन्दरा अपने आखों से देखें माजी वा क्या चल रहा है पर पुतर ये तो तेरा मिया उस लड़की के साथ डाउन्स कर रहा है माजी है मेरा मिया नहीं है आपके मिया है महमुद हाँ जी ओए मैं महमुद के बच्चे ठेर जाओ अब मॉमा मेरी बात तो सुनो मैं तेरा खुट ली जाओंगी तुमीने मैं मैंने किया क्या है वो जैसी हसीन और जवान बीवी के होते हुए तु उस लड़की के साथ गाने गाना था है मैं वो सब आपको शर्म आनी चाहिए वो आपकी बेटी की उमर की है तुम तब अक्वास बन करो नबील तुम खोद उसके साथ डांस कर रहे थे तो क्या हुआ जानू वो और मैं तो हम उमर है नाच सकते हैं शराब नबील तुम इसे बात करो खबसूरत चुप करो तुम साब चुप करो तुम साब चुप करो आज मैं एपीसोड में एंट्री देने में आया तो फिर किसलिए आया है बड़ साब तुम दोनों के खिलाब F.I.R. दर्जुए है कैसी F.I.R. यही के तुम ने एक जवान और खुबसूरत लड़की को किटनाप करके घर में रखा हुआ वश्या वश्या अब बड़ साब आपको को खलत पहमी हुए याई अब मेरे पाद तक ही रिपोर्ट है इस घर में एक लड़की मौजूद है अज तुम लगों को पता नहीं है एक लड़की को अगवा करने की सदा उबर कैन है अरे वो तो मेरी कजर है किरन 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 वो मेरी खालाजात बहन है बिल्कुल बेहनों की तरह हाँ बड़ साब मेरी तो वो बिल्कुल बेटियों जैसी है हम उसे बहला क्यों अगवा करेंगे माजी मुझे तुम लोगों पर भरोसा नहीं मुझे उस लड़की से बात कर नहीं ठीक बड़ साब किरन बहना चुपी रहना थकी रहना करेंडराणा किरन बहना बहन जी आगी अ बेटा बड़ साब आपसे कुछ पूछना चाह रहे है हो तो यह है वो लड़की हाँ फैलड़की सच सच बताओ तो मुझे मजी से इस घर में लहनी हो या इन दोनों ने तुम्हें किटनाप किया हुआ बाजी किरन, डरो मत बट साब तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे मैं हूँ ना चुपकर ठरकी बुड़े बट साब, इन दोनों ने मुझे जबरदस्ती यहां रखा हुए बेशरम आउरत, हम तुम्हारी मदद कर रहे थे तुम हमें ही पसा रही हो जानू को तौला बट साब को, हम इसकी मदद कर रहे थे जानू मैं तो जोट नहीं बोलूगी मौमा, तुम्ही बट साब को समझाओ ना के हमने तो इसे बिल्कुल अपनी बच्चों की तरह समझा है चला, चला, चला बट साब जाने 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 चला, चला चला, चला ना, ना हो तो ना, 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 झाल झाल